हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम पढ़ने वाले हैं रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे करते हैं। इससे पहले हम रासायनिक समीकरण को संतुलित करना कि जितनी भी डिफिनेशन है, जितनी भी थ्योरी वाला पार्ट है, वो हम इससे पहले डिस्कस कर चुके हैं। अगर अभी तक आपने नहीं देखी तो आई बटन में भी लिंक है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। आपको बता दें कि जो संतुलित समीकरण होती है वो होती क्या है। संतुलित समीकरण उसे कहते हैं जिसके अभिकारक जो इधर होते हैं उसे कहते हैं अभिकारक, और जो इधर ये ये बनता है इधर बना उत्पाद, अभिकारक से मिलकर बना उत्पाद, अभिकारक से बना उत्पाद, इसे कहते हैं अभिकारक और इसे कहते हैं उत्पाद। जिसमें संतुलित समीकरण वह होती है जिसमें अभिकारक और उत्पाद के अणुओं की संख्या बराबर होती है। जैसे देखते हैं, एक से शुरू करते हैं, बारह तक जाएंगे, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से समझ में आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब सबसे पहले आते हैं उत्पाद में। यहाँ हाइड्रोजन कितने हैं? दो हैं, और ऑक्सीजन कितना है? एक है। ऑक्सीजन कितना है? एक है। यहाँ हाइड्रोजन कितने हैं? दो हैं, ठीक। हमें हाइड्रोजन तो दो मिल गए इधर वाले, लेकिन ऑक्सीजन इधर देखो, अगर आप ध्यान से देखो तो ऑक्सीजन तो यहाँ पर दो हैं, और यहाँ पर जो ऑक्सीजन है ये वाला, ये कितना है? ये एक है, ये दो और ये एक, बहुत नाइंसाफ़ी है। तो हम करेंगे क्या, इसे दो करने के लिए इधर दो ले लेंगे, ऑक्सीजन दो हो गए। जब कोई ऐसी कंडीशन बनती है जैसे H है, टू है, O है, कभी भी बन सकती है, Mg हो सकता है, अमोनिया हो सकता है, मतलब कुछ भी हो। जब हम इधर टू लगाते हैं तो वो टू हाइड्रोजन के साथ में भी आता है और ऑक्सीजन के साथ में, क्योंकि हमने लगाया तो ऑक्सीजन की वजह से, हमें ऑक्सीजन दो करने थे, लेकिन ये हाइड्रोजन के साथ में भी आएगा और ऑक्सीजन के साथ में भी आएगा। जैसे ऑक्सीजन दो हमने बना लिए, अब आएगा हाइड्रोजन के साथ में, हाइड्रोजन तो पहले से ही दो है, तो दो दूनी चार, तो हाइड्रोजन कितने हो गए? चार हो गए यहाँ पर, दो दूनी चार, और ऑक्सीजन दो हो गए कंप्लीट। अब यहाँ पर देखो हाइड्रोजन हो गए दो दूनी चार, चार हो गए, लेकिन यहाँ पर देखो तो हाइड्रोजन तो एक ही, दो ही है, वहाँ पे चार, अब की बार वहाँ ज़्यादा हो गए, यहाँ कम हो गए। तो हम यहाँ क्या करेंगे, इधर दो बढ़ा लेंगे, यहाँ पर दो ऑक्सीजन है और यहाँ पर भी दो ऑक्सीजन है, ये वाले ध्यान से देखो तो हो गया, फर्स्ट हो गया। इसी तरीके से सभी होने वाले हैं, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से, आसान है सभी। तो चलिए अब चलते हैं नंबर दो पर। नंबर दो की बात करें तो जो N2 है इसे कहते हैं नाइट्रोजन, और जो H2 है इसे कहते हैं हाइड्रोजन। मतलब H को कहते हैं हाइड्रोजन और N को कहते हैं नाइट्रोजन। और जो NH3 बना इसे कहते हैं अमोनिया। थोड़ा सा हाइड्रोजन सही से करते हैं, हाइड्रोजन। अब आप देखो जो अमोनिया में जो NH3 है, क्या है अमोनिया का फॉर्मूला क्या होता है? NH3। यहाँ पर H कितने हैं? तीन हैं, और यहाँ पर कितने हैं? दो हैं।
उत्पाद में अब की ज़्यादा हो गए, ये है अभिकारक और ये है उत्पाद। तीर के जो इधर होता है वो उत्पाद और जो पीछे होता है तीर के वो अभिकारक। अभिकारक से बनता है उत्पाद। सबसे पहले आते हैं एन पे देखते हैं यहाँ पर एन कितने हैं। सॉरी मार्कर चल नहीं रहा। यहाँ पर एन कितने हैं, एक है। यहाँ पर एन कितने हैं, दो है। तो हम यहाँ पर दो एन करने के लिए यहाँ ले लेंगे दो। देखो जैसे ही दो लिया, एन तो दो हो गया, लेकिन जो एच है वो तो ऑलरेडी तीन है, तो वो हो गया दो तीन छः। इस तरीके से टू एच थ्री, ये क्या बन गया, दो तीन सो सिक्स एच बन गया, ये ये बन गया सिक्स एच। अब इधर देखो, थोड़ा सा ऐसा कर, जब ये सिक्स एच बन गया, यहाँ हाइड्रोजन कितने हो गए, छः हो गए, यहाँ तो दो ही हैं, अब इधर ज़्यादा हो गए इधर कम है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ ले लेंगे तीन, तीन दूनी छः, यहाँ पर भी हाइड्रोजन कितने बन गए, छः बन गए। तो अब देखते हैं नंबर थ्री में हम देखते हैं एन ए टू ओ, इसे बोलते हैं सोडियम ऑक्साइड, एच टू ओ यानी जल, और एन ए ओ एच यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसी को बोलते हैं कास्टिक सोडा, या अपनी नॉर्मल भाषा में समझो तो नमक, इसे नमक कहते हैं। अब इधर देखो एन ए टू, यहाँ पर एन ए देखो कितना है, एक है, यहाँ पर एन ए टू यानी यहाँ तो दो हैं, N A two N A यानी यहाँ दो हैं और यहाँ एक है। अब नेक्स्ट आओ, ऑक्सीजन गिनो, एक ऑक्सीजन ये हो गया, एक ऑक्सीजन ये हो गया, ओ या एक दो, यहाँ तो एक ही है, ये जो उत्पाद में ऑक्सीजन कितना है, एक है। अब हाइड्रोजन पे आओ, एच टू है यहाँ पर, यहाँ पे एक ही हाइड्रोजन है। तो कहने का मतलब ये है अभिकारक में हर चीज़ एक ज़्यादा है, तो हम क्या करेंगे, देखो यहाँ एक कम है, हमें दो बनानी है हर चीज़, तो इसके आगे दो ले लेंगे। एन ए भी दो हो गया, यहाँ पर एन ए टू लिखा, एच टू भी, ऑक्सीजन भी दो हो गया, एक ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन ये दो हो गया, एच टू भी दो हो गया, देखो यहाँ पर एच टू है। तो ये हो गई इस तरीके से संतुलित समीकरण। अभी तक क्या थी असंतुलित समीकरण, अब ये हो गई संतुलित समीकरण। अब चलते हैं नंबर चार पर। अगर अभी तक नहीं समझ में आया तो अब समझ में आ जाएगा आगे को, तो बहुत बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल हैं सभी। अब यहाँ पर देखो सी ओ है, ये है कार्बन ऑक्साइड, कार्बन ऑक्साइड, और फिर वो ओ टू ये ऑक्सीजन, और सी ओ टू है यानी कार्बन डाइऑक्साइड, सी ओ टू बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। अब यहाँ पर देखो, यहाँ ऑक्सीजन, देखो यहाँ कार्बन कितने हैं, एक है, यहाँ पर भी एक है, कोई समस्या नहीं है। ऑक्सीजन यहाँ पर कितने हैं, एक, दो, ये है, तीन हो गए, लेकिन यहाँ तो ऑक्सीजन कितने हैं, दो ही है, ये कैसे हो गया? तो इसे संतुलित करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो यहाँ ऑक्सीजन कितने हैं, दो हैं, यहाँ पर ऑक्सीजन कितने हैं, दो ये और दो ये, तीन है। यहाँ पर और यहाँ पर बराबर बनाने के लिए अभिकारक और उत्पाद में बराबर बनाने के लिए हम करेंगे क्या, यहाँ पर ले लेंगे टू, अब जब हमने यहाँ पर टू लिया तो कार्बन तो दो हो गए यहाँ पर और ऑक्सीजन भी दो हो गए, तो दो और दो ऑक्सीजन कितने हो गए, चार। और यहाँ पर कितने हैं, ओ टू है, कार्बन यहाँ पर दो बन गया, तो यहाँ पर भी हम ले लेंगे टू। थोड़ा इधर आ जाते हैं, कार्बन में हमने ले लिया टू। देखो यहाँ पर कार्बन दो हो गए और ऑक्सीजन यहाँ पर कितने थे, दो ऑक्सीजन ये थे और दो ये थे, तो यानी चार थे टोटल, और दो दूना चार, दो दूना चार, ये भी हो गए हमारे। अब चलते हैं नंबर पाँच पर। एस ओ टू को बोलते हैं हम सल्फर डाई ऑक्साइड। बात है ओ टू यानी ऑक्सीजन, ओ टू को ऑक्सीजन बोलते हैं और काफ़ी में हम देख चुके हैं। और जो प्लेटिनम की है उपस्थिति, ये पी टी है, मतलब इस तरीके से दर्शाते हैं जब किसी चीज़ की उपस्थिति होती है। और हमें मिला सल्फर ट्राईऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड। अब ये कैसे हुआ, यहाँ पर ऑक्सीजन है दो और यहाँ पर ऑक्सीजन कितने, दो और दो चार, सेम ऊपर वाले की तरह है बिल्कुल। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम ले लेंगे टू, तो ऑक्सीजन अब देखो कितने हो गए, दो दूना चार, दो दूना चार ये हो गए और दो ये हो गए, छः हो गए यहाँ तो। तो हम यहाँ पर ले लेंगे टू। यहाँ पर सल्फर कितने बना था, दो बना था, यहाँ पर भी सल्फर दो बन गया। ऑक्सीजन देखो दो दूना चार और दो छः, दो तिया छः, सीधा सीधा बन गया, कोई समस्या नहीं है। इसी तरीके से बिल्कुल आसान तरीके से होने वाला है सब। अब चलते हैं सिक्स पर। एच आई, आई मतलब आयोडीन, इसलिए बन गया ये hydrogen iodide. H I, H मतलब हाइड्रोजन, आई मतलब आयोडीन, हाइड्रोजन आयोडाइड। अब इससे बना क्या, एच टू यानी हाइड्रोजन, आई टू यानी आयोडीन। यहाँ पर एच टू है, यहाँ पर भी आई टू है, तो वो दोनों जगह दो दो है, यहाँ पर एक एक है, तो सीधा सीधा हम दो ले लेंगे। ये हो गई संतुलित समीकरण। क्यों ले लिए, क्योंकि आई भी टू बन गया और एच भी टू बन गया। अब चलते हैं नंबर सेवन, सी यू यानी कॉपर, ओ टू मतलब ऑक्सीजन और सी यू ओ यानी कॉपर ऑक्साइड। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूला है, सी यू ओ यानी कॉपर ऑक्साइड। इसमें देखो सी यू कॉपर है, ऑक्सीजन कितने हैं, दो हैं, लेकिन यहाँ पर आप देखो ध्यान दो तो ऑक्सीजन तो एक ही है, सी यू तो ठीक है, यहाँ सी यू एक ये रहा, एक ये रहा, कॉपर कॉपर सेम है, लेकिन ऑक्सीजन यहाँ पर कितना है, एक है, यहाँ दो है। ऑक्सीजन को दो करने के लिए हम ले लेंगे यहाँ पर टू, ऑक्सीजन टू हुआ, उसके साथ में कॉपर भी टू हो गया, यहाँ तो एक ही कॉपर है तो हम कॉपर भी को भी कर देंगे टू। ये हो गए संतुलित समीकरण। अब चलते हैं एट नंबर पर। एट में हम देखें तो हमें दे रखा है एम जी यानी मैग्नीशियम और ऑक्सीजन का मतलब ओ टू, इससे पहले हम पढ़ते भी आ रहे हैं। और एम जी यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड, एम जी को हम बोलते हैं, एम जी, एम जी ओ को हिंदी नाम बोलता होता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। इसे संतुलित करते हैं। देखो एम जी यहाँ पर भी एम जी है, ओ यहाँ पर एक है और ओ टू यहाँ पर कितने हैं, दो हैं। तो हम क्या करेंगे, ओ बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लेंगे टू, सेम हम सब में करते आ रहे हैं। देखो ओ टू बना तो एम जी भी टू हो जाएगा, तो इसलिए एम जी अगर वहाँ पर दो हो गया तो यहाँ पर भी हमें टू लेना पड़ेगा। तो two M G, two M G, O two, O two कैसे बना, ओ टू ये बन गया और टू एम जी ये बन गया। इस तरीके से ये भी बहुत आसानी संतुलित हो गई। अब चलते हैं नाइन नंबर पर, बहुत ही आसान तरीके से संतुलित हो रही हैं सभी। एन ए यानी सोडियम, ओ टू मतलब ऑक्सीजन से बना N A, N A two O, N A two O मतलब सोडियम ऑक्साइड। इससे पहले हम तीन नंबर में इसे पढ़ चुके थे सोडियम ऑक्साइड को। तो अब इसमें देखो क्या कि जो एन ए है वो यहाँ पर अभिकारक में क्या है, एक है, और एन ए यहाँ पर देखो उत्पाद में कितने हैं, दो हैं, और ऑक्सीजन अभिकारक में कितने हैं, दो हैं, लेकिन उत्पाद में कितने हैं, एक है। इसे क्या करेंगे, सबसे पहले संतुलित करते हैं ऑक्सीजन को। ऑक्सीजन कितने हैं यहाँ पर, एक है, तो हम इसे दो करने के लिए यहाँ पर ले लेंगे टू। देखो दो ये आया यहाँ पर, ये बन गया टू। ऑक्सीजन कितने हो गए, टू हो गए, इससे हमें मतलब नहीं रहा। लेकिन अब ध्यान दो जो एन ए, एन ए है वो चार हो गया, दो दूना चार, यही तो करते आ रहे थे अभी तक हम, दो दूना चार ये कितना हो गया, चार हो गया। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ले लेंगे फोर, एन ए फोर हो गया, यहाँ पर भी एन ए फोर हो गया। अब देखो फोर एन ए, दो दूना चार, four N A, O two, O two, ये वाला यहाँ से यहाँ तक बन गया ओ टू, ये ठीक। अब चलते हैं टेन नंबर पे, ये भी बहुत आसान है। एच टू और प्लस आई टू, हाइड्रोजन का मतलब एच, एच टू का मतलब हाइड्रोजन और आई टू का मतलब आयोडीन से बना एच आई। इससे पहले हम सेम इसको किया था हमने कहाँ पर, सिक्स नंबर में, बिल्कुल सेम है, बस अभिकारक उत्पाद में चेंज होगा। इस बार ये अभिकारक ये रहा, सॉरी इस बार अभिकारक ये रहा और उत्पाद ये रहा। तो यहाँ पर देखो हाइड्रोजन दो है, आयोडीन भी दो है, तो हम सीधा सीधा यहाँ पर ले लेंगे टू, हाइड्रोजन दो हो गया और आयोडीन भी दो हो गया, तो ये हो गई संतुलित। इसे बोलते हैं एच आई को हाइड्रोजन आयोडाइड। अब इलेवन नंबर पे आते हैं, आई टू है प्लस एच टू एस है। यहाँ पर देखो आई टू है और यहाँ पर देखो आई टू है, बिल्कुल सेम सही है। एच एस एक है, एस एक है, बिल्कुल सही है। लेकिन एक चीज़ देखो, यहाँ पर एच एक है, यहाँ पर दो है, तो अब क्या करेंगे, एच दो करने के लिए यहाँ पर ले लेंगे हम टू। जैसे ही हमने टू लिया तो आई भी यहाँ पर देखो, आई तो पहले से ही दो था, आई बन गया चार, तो आई के साथ में भी दो ले लेंगे, दो दूना चार, ये हो गई संतुलित समीकरण। अब आते हैं नेक्स्ट बारह नंबर पे, M G O magnesium oxide, C मतलब कार्बन और एम जी यानी मैग्नीशियम और सी ओ टू मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, अभिकारक से बना उत्पाद ये बना। देखो एम जी यहाँ पर कितना है, एक है, एम जी यहाँ पर कितना है, एक है, बिल्कुल सही है। ओ देखो यहाँ पर कितने हैं, दो हैं, यहाँ ओ कितना है, एक है। ओ को दो करने के लिए हम यहाँ पर लेना पड़ेगा टू, सॉरी बारह को करते हैं थोड़ा सा अलग, नहीं तो एक सौ बाईस लगेगा ये, ट्वेल्व थोड़ा सा ऐसे छोटा सा बना देते हैं, तो बारह को करते हैं थोड़ा सा अलग और इसे छोटा सा बना देते हैं साइड में, ये बन गया ठीक। टू एम जी ओ, देखो अब यहाँ पर देखो एम जी क्या था, एक था, यहाँ कितने हो गए, दो हो गए, ये वाले ये कितने हो गए, दो हो गए, तो यहाँ पर टू ले लेंगे, टू एम जी। अब हमें ओ कितने बनाने थे, दो बनाने थे, क्योंकि ओ यहाँ पर दो हैं, भैया दो बन गए, ओ ये वाले दो बन गए। यहाँ पर सी कितना है, एक है, यहाँ पर सी कितना है, एक है। ये भी हो गई संतुलित, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से और बिल्कुल बेहतरीन तरीके से पूरी क्लास हो गई यहीं पर। अगली क्लास में हम जो अभी इस चैप्टर के सभी इंपॉर्टेंट रिएक्शन हैं वो पढ़ने वाले हैं, रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार, जिसमें बहुत सी रिएक्शनें आती हैं, इंपॉर्टेंट रिएक्शनें आती हैं जो आपके पेपरों में आती हैं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की क्लास आपको मिलने वाली है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।